हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। आज हम इस वीडियो में एनालिसिस करने वाले हैं suzlon energy लिमिटेड का, जिसकी प्राइस अभी चल रही है सिक्सटी फाइव रुपीज़ के ऊपर। एंड चार्ट के ऊपर देखो तो अपना हाई जो था एट्टी सिक्स रुपीज़ का, फिफ्टी टू का हाई, वहाँ से स्टॉक में लगातार गिरावट हो रही थी। गिरावट होते होते करीब करीब थर्टी एट परसेंट के आसपास की स्टॉक के अंदर गिरावट हो चुकी थी। एंड वहीं पे पिछले वीक तीन बड़ी खबरें आ जाती है और स्टॉक में करीब करीब जो रिकवरी है वो हमें यहाँ पे 27 परसेंट के आसपास की रिकवरी यहाँ पे स्टॉक में होती हुई नजर आती है। न्यूज़ की बात करें तो सबसे पहले बड़ी न्यूज़ थी यहाँ पे मॉर्गन स्टैनली ने अपना रेटिंग इंक्रीज किया था। सेकंड न्यूज़ थी जियोजित फाइनेंस ने अपना टारगेट दिया था। एंड तीसरी न्यूज़ की बात करें तो जो suzlon के सीईओ है उन्होंने यहाँ पे काफ़ी सारे अपने 2030 तक के प्लान भी दिए थे एंड काफ़ी बड़ी ऑर्डर बुक है वो भी यहाँ पे दिखाई थी। और इसके साथ साथ अगर आप स्टॉक देखोगे तो अपने यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट के आसपास स्टॉक ट्रेड कर रहा था, जो कि लेवल था इसका फिफ्टी थ्री रुपीज़ का। एंड इसी लेवल से एक यहाँ पे सपोर्ट लेके और साथ में यहाँ पे देखोगे तो 200 डे की मूविंग एवरेज की लाइन भी थी, तो इसका भी सपोर्ट आ गया था। यही सपोर्ट लेके एक अच्छी खासी रैली हमें यहाँ पे देखने को मिली थी। अभी यहाँ पे इस वीडियो में हम बात करेंगे कि नेक्स्ट वीक के लिए ये स्टॉक कैसा रहेगा, क्या यहाँ पे एक्शन हो सकते हैं, ठीक है। तो चार्ट के ऊपर इंपॉर्टेंट लेवल भी देखेंगे। उसके पहले दोस्तों चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। एंड हमारा फ्री व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन करने के लिए वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया हुआ है, तो हमारा फ्री व्हाट्सअप ग्रुप सबसे पहले ज्वाइन कर लीजिए। तो यहाँ पे चार्ट के ऊपर देखोगे तो सबसे पहला जो ये रेजिस्टेंस था फिफ्टी थ्री रुपीज़ का, ठीक है। तो इसी रेजिस्टेंस से यहाँ पे एक अच्छी खासी मूव देखने को मिलती है। पर फ्राइडे के दिन यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग होता है, क्योंकि यहाँ पे एक बड़ा रेजिस्टेंस यहाँ पे जो ये है सिक्सटी फाइव रुपीज़ का लेवल, ठीक है। इसी रेजिस्टेंस को पहले ये सपोर्ट की तरह लेता था एंड काफ़ी बार यहाँ पे सपोर्ट ले चुका है। तो यहाँ पे अभी एक बड़ा रेजिस्टेंस यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इस वजह से अगर आप फ्राइडे के दिन का भी चार्ट देखोगे ओपन करके तो आपको यहाँ पे पता चलेगा कि यहाँ पे एक बड़ी तेज़ी आई थी। सुबह मॉर्निंग में सिक्सटी एट रुपीज़ तक गया था, जो जियोजित का फाइ जियोजित फाइनेंस का जो टारगेट था, वहाँ से लगातार एक बड़ी सेलिंग देखने को मिला। इसके बाद देखोगे तो इस लेवल को यहाँ पे सस्टेन नहीं कर पा रहा था। नीचे की साइड अगर एंड में देखोगे तो यहाँ पे गिरावट देखने को मिलती थी। बल्कि यहाँ पे अगर मार्केट में देखोगे तो दो परसेंट से ज़्यादा के आसपास की तेज़ी यहाँ पे मार्केट के अंदर देखने को मिलती, पर इस स्टॉक के अंदर यहाँ पे सेलिंग देखने को मिली। अभी नेक्स्ट वीक की बात करें तो दोस्तों ये जो सिक्सटी फाइव रुपीज़ का लेवल है उसको ऊपर की ओर सस्टेन करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर कल के दिन यहाँ पे बड़ी तेज़ी आके यहाँ पे ग्रीन कैंडल बना के इसके ऊपर सस्टेन कर जाता है तो नेक्स्ट आपको एक अच्छी खासी रैली देखने को मिल सकती है। सेवेंटी थ्री तक का यहाँ पे टारगेट देखने को मिल सकता है, क्योंकि सेवेंटी थ्री का इसका रेजिस्टेंस है। एंड इसके ऊपर का रेजिस्टेंस देखोगे तो यहाँ पे एट्टी रुपीज़ का देखने को मिल रहा है। और अगर यहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाता है यहाँ से आ, कल के दिन भी एक सेलिंग प्रेशर यहाँ पे देखने को मिलता है, तो हमें यहाँ पे थोड़ा सा पुल बैक देखने को मिल सकता है। जो कि अगर बात करें लेवल्स की तो यहाँ पे जो लेवल निकल के आता है वो मैं आपको बता देता हूँ कि जो यहाँ पे गिरावट होगी वो करीब करीब हम यहाँ पे 60 से 61 रुपीज़ के आसपास की गिरावट आपको देखने को मिल सकती है।
तो ये वाली जो गिरावट होगी उसको आप यहाँ पुल बैक भी बोल सकते हो एंड यहाँ पे पुल बैक लेके स्टॉक में एक अच्छी खासी रैली वापस से देखने को मिल सकती है आपको। तो अभी के लिए यहाँ पे 61 से लेके 62 का यहाँ पे एक बड़ा सपोर्ट देखने को मिलेगा। एंड ऊपर की साइड देखोगे तो यहाँ पे 65 का भी मेन रेजिस्टेंस है, उसको क्रॉस करना बहुत ही ज़रूरी है। इसके बाद यहाँ पे 73 का लेवल, इसके बाद 80 का लेवल ऊपर की साइड देखने को मिलेगा। नीचे की साइड देखोगे तो 53 का यहाँ पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट अभी यहाँ पे देखने को मिल रहा है। साथ में अगर लॉन्ग टर्म के लिए फंडामेंटल की बात करें तो मार्केट कैप है इसका 88,282 करोड़ का एंड करंट प्राइस 65 का है। स्टॉक का पी 89 एंड इंडस्ट्री का पी देखो तो 63 का है। तो अभी भी यहाँ पे स्टॉक का पी जो है वो थोड़ा ज़्यादा देखने को मिल रहा है। बुक वैल्यू देखो तो 3.32 का है, इंट्रिंसिक वैल्यू 5.76 एंड ग्राम नंबर देखो तो 7.29 का। तो इस हिसाब से देखोगे तो स्टॉक का प्राइस अभी भी यहाँ पे एक्सपेंसिव ही देखने को मिल रहा है। Return capital employed 24.9%, return equity है 28.8%, दोनों काफ़ी यहाँ पे बढ़िया देखने को मिल रहा है। थ्री ईयर का प्रॉफिट ग्रोथ 44% का, थ्री ईयर का ईपीएस ग्रोथ 41% का है। तो ये भी दोनों काफ़ी अच्छे खासा देखने को मिल रहा है। साथ में अगर डेट देखो तो बहुत ही कम कंपनी ने कर दिया है, 277 crore and debt to equity 0.06 का है। तो एक के नीचे हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ना, जीरो डेट वाली कंपनी आप इसको बोल सकते हैं। साथ में डिविडेंड देखोगे तो डिविडेंड कंपनी नहीं देती है। अभी भी यहाँ पे स्टॉक देखो तो एट्टी सिक्स रुपीज़ से नीचे यहाँ पे 24% नीचे यहाँ पे स्टॉक ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ पे फंडामेंटल में देखोगे तो खास यहाँ पे अभी थोड़ा सा एक्सपेंसिव नजर आ रहा है, स्टॉक का पी हाई है एंड अपनी जो वैल्यूएशन है उससे थोड़ा हाई प्राइस पे यहाँ पे ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। बाकी यहाँ पे आर ओ सी, आर ओ ई काफ़ी बढ़िया है, थ्री ईयर का प्रॉफिट ग्रोथ, ईपीएस ग्रोथ काफ़ी अच्छा खासा देखने को मिल रहा है एंड डेट बहुत ही कम देखने को मिल रहा है। कंपनी के अंदर इन्वेस्टर्स की बात करें तो प्रमोटर की होल्डिंग अभी 13.25% के आसपास देखने को मिल रही है। एफआईएस की होल्डिंग यहाँ पे 23.72% की है एंड लगातार एफआईएस जो है वो यहाँ पे इंक्रीज करते हुए नजर आ रहा है। एफआईएस काफ़ी इंटरेस्टेड रहते हैं suzlon energy के अंदर। एंड डीआईएस की बात करें तो यहाँ पे डीआईएस की जो होल्डिंग है वो भी यहाँ पे 9.02% की देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे एफआईएस एंड डीआईएस की होल्डिंग मिला के काफ़ी अच्छी खासी इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स की होल्डिंग यहाँ पे देखने को मिल रही है। पब्लिक के पास देखोगे तो कितना है, 54% का होल्डिंग। एंड इस बार के suzlon के रिजल्ट देखोगे तो वो भी काफ़ी अच्छे खासे देखने को मिल रहे हैं। सेल्स यहाँ पे 48% बढ़ा था, ईबिटा 31% एंड नेट प्रॉफिट देखो तो 46% बढ़ा था, ईपीएस देखोगे तो 88%। तो यहाँ पे ईयर ऑन ईयर के कंपैरिजन पे रिजल्ट्स भी काफ़ी अच्छे खासे आते हैं। एंड धीरे धीरे करके अपना जो कंपनी है वो यहाँ पे रेवेन्यू और प्रॉफिट अच्छा खासा बढ़ाती हुई नजर आ रही है। तो दोस्तों ये था suzlon energy का अपडेट। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और हमारा फ्री व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करने के लिए वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पर जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you, thank you very much.